तो राम राम जी, कैसे हैं आप सब? मैं सुमित। तो भाई आज हैं हमारे सामने ecosport 2020 जो कि ये है मेरे पास, और दूसरा ecosport titanium 2021, ये दोनों मॉडल खड़े हुए हैं। तो इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस है ये चीज़ आज देखेंगे, जानेंगे। वैसे तो आप सभी को पता ही है, काफ़ी दिन इसको हो चुके हैं लॉन्च हुए, लेकिन फिर भी एक बार इन दोनों का हम कंपैरिजन यहाँ पर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले शुरू करते हैं फ्रंट से। अगर exterior में फ्रंट में देखें तो आपको दोनों गाड़ियों में यहाँ पर कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलता है, दोनों गाड़ियाँ बिल्कुल सेम हैं, है ना। इसको थोड़ा इग्नोर कर दें, ये भाई से कहीं लग गई है तो उस चीज़ को छोड़ें आप। और बाकी फ्रंट में यहाँ पर कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे दोनों कार में। ऐसे ही अगर साइड की बात करें तो ये देखिए, साइड में भी कहीं कोई चेंजेस नहीं है। टायर्स, टायर्स के साइज़, रिम के साइज़, एलॉयज़ वगैरह सब सेम हैं दोनों में। बैक साइड की अगर बात करें तो बैक साइड भी आपको दोनों की सेम देखने को मिलेंगी, कहीं कोई डिफरेंसेस यहाँ पर भी नहीं दिया गया है। तो जो मेन डिफरेंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा exterior में वो है इसका रूफ। रूफ आप देख सकते हैं ये 2020 है, इसमें कोई सनरूफ आपको देखने को नहीं मिलती। वहीं अगर बात करें इसकी, ये है 2021, तो इसमें आपको एक छोटा सा सनरूफ ऊपर देखने को मिल जाता है। ये है इसके exterior का डिफरेंस। ये देखिए, यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ये दोनों ही गाड़ियाँ डीजल वेरिएंट हैं। ये फरवरी 2021 है और ये है दिसंबर 2020। तो भाई सबसे पहले बात कर लेते हैं 2020 मॉडल की जो कि मेरे पास है। तो इसमें आपको ये टच स्क्रीन मिलता है, है ना। बाकी टच स्क्रीन के अलावा यहाँ पर नीचे आपको टीसीएस वगैरह कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। ऊपर आपको यहाँ पर केवल लाइट देखने को मिल जाती है, सनग्लास होल्डर वगैरह नहीं मिलता, सनरूफ तो है ही नहीं है। बाकी grab handels आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं इसके अंदर, जो 2020 वेरिएंट है इसमें, है ना। दो एयर बैग्स हैं, ये इस तरह का कुछ इसमें आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। म्यूजिक सिस्टम, फ्लाई ऑडियो मिलता है इसमें 2020 वेरिएंट में आपको। तो अब अगर बात करते हैं 2021 की, तो चलिए उसके अंदर चलते हैं और देखते हैं उसमें क्या-क्या नई चीज़ें ऐड करी गई हैं जो कि आपको 2020 मॉडल के अंदर देखने को नहीं मिलती। तो ये है भाई 2021 ecosport. इसमें आप देख सकते हैं सीट जो है आपको फैब्रिक वैसी मिलती हैं जैसे कि पहले आया करती थी, सारा कुछ वही है। इंटीरियर में कहीं आपको कुछ भी अंतर देखने को नहीं मिलता, सेम वही चीज़ें हैं, सेम डोर मिलता है, सेम कलर फिनिशिंग मिलती है आपको। ये भी आपको प्लास्टिक का ही मिलता है, कहीं फैब्रिक डोर्स में आपको देखने को नहीं मिलता। सेम सिस्टम है जो कि फ्लाई ऑडियो जो कि 2020 में दिया जाता था। लेकिन यहाँ पर जो चेंजेस हैं वो क्या हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, एक तो आपको यहाँ पर टीसीएस देखने को मिल जाता है, दूसरा इस कार के अंदर आपको हिल होल्ड भी देखने को मिलता है जो कि 2020 के अंदर देखने को हमें नहीं मिलता। इसके अलावा अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो 2020 में मैंने आपको दिखाया था यहाँ पर केवल ये लैंप देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर इसके अलावा आपको ये सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है।
यहाँ पर ये माइक की पोजीशनिंग यहाँ पर दे दी गई है, ये इसके सनरूफ के स्विच हैं और ये इसके ऊपर सनरूफ। तो ये बेसिक कुछ चेंजेस हैं जो कि 2021 में किए गए थे बिना कोई कॉस्टिंग इसकी बढ़ाए थी। इसके अलावा जो इसमें से चीज़ हटाई गई है वो मैं आपको बता दूं। देखिए इस गाड़ी के अंदर आपको ग्रैब हैंडल्स जो है देखने को नहीं मिलते हैं, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है इसमें। अब ऐसा क्यों किया गया है तो उसके पीछे बहुत से लोग बोलते हैं कि इसको जो इसका थंडर वेरिएंट बनाते थे आ, उसी की बॉडी में इसको titanium को बनाना शुरू कर दिया है। देखिए मैं आपको बताऊं जहां तक मेरा आइडिया है तो स्पोर्ट वेरिएंट में सनरूफ आता है तो उसमें ग्रैब हैंडल्स नहीं है बिकॉज ऑफ 6 एयरबैग्स। तो फोर्ड ने क्या किया है मेरे हिसाब से, जो इसकी जो रूफ है गाड़ी की वो स्पोर्ट लाइन पर ही तैयार कर दी है जिसमें कि आपको ग्रैब हैंडल्स देखने को नहीं मिलते। तो इसमें फोर्ड को अलग से रोबोट्स नहीं लगाने पड़े हैं, मतलब ये उसी लाइन पर इसकी रूफ तैयार करा रहे हैं जिस पर स्पोर्ट वेरिएंट की होती है। इस वजह से इसमें ग्रैब हैंडल्स की पोजीशनिंग हमें देखने को नहीं मिलती, क्योंकि यहाँ पर जो है जब रूफ तैयार हो रही है तो रोबोट्स उसके लिए यहाँ पर जगह नहीं दे रहे ग्रैब हैंडल्स के लिए। अगर यहाँ पर ग्रैब हैंडल्स फोर्ड को देने होते तो उसको अलग से रोबोट सेट करने होते जिसमें कि उसको खर्चा आ जाता। तो इस वजह से इसमें दो एयरबैग्स होने के बावजूद भी आपको जो है ग्रैब हैंडल्स देखने को नहीं मिलते हैं। तो इस तरह से फोर्ड ने यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की हुई है। तो ये है। बाकी अगर इसमें ग्रैब हैंडल्स दे देते तो भाई काफ़ी अच्छा रहता, बेहतर रहता। बाकी इससे ज़्यादा और कोई चेंजेस है नहीं है। मैं एक बार आपको इसकी सनरूफ भी दिखा देता हूँ खोलकर यूज़ करके। बाकी बारिश है तो ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा सा खोलकर आपको अभी दिखा देते हैं। तो ये यहाँ पर स्विच दिया गया है इसकी सनरूफ का। मैं आपको, वैसे बारिश हो रही है आप देख सकते हो, थोड़ी सी खोल कर दिखा देता हूँ। पीछे को आप इसको प्रेस करेंगे तो ये इस तरह से सनरूफ आपकी खुल जाती है और इसको आगे प्रेस करेंगे तो ये हो जाती है इसका सनरूफ बंद। तो ये है। बाकी इस तरह से आप इसको बंद कर सकते हो। बाकी जो मेरा मानना है, मेरे हिसाब से भाई इसकी सनरूफ ज़्यादा काम की है नहीं। अगर आप देखोगे भी तो काफ़ी छोटा साइज़ है इसका। बेसिकली ये तब काम आ सकती है जब आप हिल्स वगैरह पे गए हो, बाहर की थोड़ी हवा लेनी है ऊपर से तो आप इसको ले लो, या सनलाइट अगर अच्छी खासी चाहिए तो खोल लो, या किसी बच्चे को आपको यहाँ पर खड़ा करना है और थोड़ा उसको देखना है बाहर शौक में तो वो इस काम आ सकती है कभी कभी। बाकी एडल्ट्स के लिए तो ये बिल्कुल भी नहीं है भाई, बहुत ज़्यादा छोटा है, इसकी चौड़ाई बहुत ज़्यादा कम है। मेरा पर्सनल व्यू ये है कि अगर फोर्ड इसकी जगह इसमें एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले दे देता और टीपीएमएस जैसे फंक्शन दे देता तो ज़्यादा बेहतर होता। इसका एक बेनिफिट ये भी होता कि अगर इसमें सनरूफ नहीं देते तो यहाँ पर हमें ग्रैब हैंडल्स भी देखने को मिल जाते और एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले ज़्यादा ज़रूरत है आज के टाइम में सनरूफ से, मुझे लगता है इतनी बड़ी सनरूफ से तो ऑब्वियसली ज़्यादा ज़रूरत लोगों को पड़ेगी। और साथ में अगर टीपीएमएस होता तो बहुत ज़्यादा बेहतर था, क्योंकि मैं आपको बता दूं 2020 में भी टीपीएमएस नहीं था titanium में और आज भी ये लोग नहीं दे रहे हैं। तो ये कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं जो कि अगर ये ऐड कर देते सनरूफ की जगह तो ज़्यादा बेहतर होता, गाड़ी अच्छा और ज़्यादा सेल इनकी बढ़ सकती थी। तो 2021 की जो titanium है उसमें आपको मेन तीन चीज़ें मिल जाती हैं, traction control, हिल होल्ड और आपका सनरूफ। बाकी एक चीज़ जो गायब है वो है ग्रैब हैंडल्स। बाकी सारी चीज़ें सेम हैं। इसमें आपको मिरर देखने को मिल जाता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर लाइट है, एज इट इज़ है जैसा कि उसमें आता है। हाँ, सन ग्लास होल्डर है, आप इसको ज़रूरत वाली चीज़ माने या ना माने, मेरे हिसाब से तो ज़्यादा ज़रूरत की है नहीं, लेकिन फिर भी ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगर आप यूज़ करते हैं तो बहुत बढ़िया है। बाकी सारी चीज़ें सेम हैं, चलने में सेम है, इंजन सेम है, एमआईडी में जो फीचर्स हैं वो भी आपको सारे सेम ही देखने को मिलते हैं। तो ये था भाई डिफरेंस दोनों कार्स के अंदर 2020 titanium और 2021। और उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी, पसंद भी आ गई होंगी। तो अगर वीडियो ठीक लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए मिलेंगे जल्द एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।